सबको मेरा नमस्कार। इस video में मैं आप लोगों को YouTube के 3 न्यू अपडेट्स के बारे में बताने जा रहा हूं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक यूट्यूबर हैं और अगर आप चाहते हैं कि आपका कंटेंट सर्च में जाए, ब्राउज फीचर में जाए, बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है और स्मॉल यूट्यूबर्स के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल के आई है। तो यहाँ पे जो 3 अपडेट है उनमें से जो पहला अपडेट है वो है मेंशन एलिजिबिलिटी के रिगार्डिंग। फॉर एग्जाम्पल, आपको पहले जो मेंशन करने के लिए एलिजिबिलिटी चाहिए थी वो थी 1000 सब्सक्राइबर्स की। आपके चैनल पे अगर 1000 सब्सक्राइबर्स होते थे तो आप किसी को भी मेंशन कर सकते थे या किसी भी चैनल पे मेंशन हो सकते थे। पर यहाँ पे YouTube ने अब इस क्राइटेरिया को कम कर दिया है और आपके लिए केवल 500 सब्सक्राइबर्स का क्राइटेरिया या कह लीजिए एलिजिबिलिटी रखी है। आप मेंशन भी कर पाएंगे और मेंशन हो भी पाएंगे अगर आपके पास 500 सब्सक्राइबर्स है। So all the best for the fellow YouTubers, जो भी स्मॉल यूट्यूबर्स है उनके लिए बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है। सेकंड गुड न्यूज़ is कि अब आप मोबाइल जो अपना एप्लीकेशन होता है YT studio, उसी पे जो है अपने ऑडियंस को देख सकते हैं कि कब वो लाइव है, कितने टाइम तक लाइव है, कब जा रहे हैं, कब आ रहे हैं, सारी चीज़ें आप मोबाइल पे ही ट्रैक कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग अपने video को पब्लिश कर सकते हैं। और यहाँ पे जो थर्ड अपडेट है वो बहुत ही बड़ी अपडेट है क्योंकि ये अपडेट मुझे पर्सनली बहुत पसंद आई है। अपडेट क्या है? अपडेट यहाँ पे ये कि जो ऑटो chapters है ना, जो कि अपन इसमें भी आप देख रहे होंगे मैंने 3 चैप्टर में video को डिवाइड किया है, तो ये जो ऑटो chapters है ना, ये अब पार्ट बन चुका है मेटा डेटा का, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी अपडेट है क्योंकि अगर आप अपने chapters के ऊपर ध्यान देते हो, अपने video अगर आप 10 मिनट का बनाते हो, उसको 5 chapters में डिवाइड करते हो और वहाँ पे आप टाइम स्टैम्प लगाते हो, ऑटो chapters अनेबल करते हो, तो वहाँ पे उन chapters की सर्च रैंकिंग बढ़ने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और यहाँ पे ऑफिशियली ये लॉन्च है कि अब ये मेटा डेटा का हिस्सा बन चुका है, गूगल पे भी और यूट्यूब पे भी, यहाँ पे आप देख भी सकते हैं। तो इसको ध्यान में रखें और chapters को ऐड करना शुरू कर दें अगर आप अपने वीडियोस को रैंक कराना चाहते हैं तो, क्योंकि ये बहुत ही बड़ी लॉन्च है, बहुत ही बड़ी अपडेट है, पूरा का पूरा algorithm change हो चुका है। सो इसको ध्यान में रखें, chapters को अनेबल करें और आपको जो है ऑटो chapters का इस्तेमाल करते हुए अपने video को डिवाइड करना है कुछ पार्ट्स में और उनके स्टेम टाइम्स अपने डिस्क्रिप्शन में डालने ताकि वो ऑटो chapters के थ्रू अपने आप एक्टिवेट होकर के सर्च या रैंकिंग सिस्टम में शो होने लगे। तो बस दोस्तों फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को video पसंद आए तो प्लीज इस video को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। मैं मिलता हूँ अगले video में। So till then do what a normal sale does transfer this not another cell. Bye bye.